करेंश में आप लोगों को कूर्टी काटिंग करना बहुती आसान है और इसका इस्टीशिंग भी बहुती ईजी है तो यहां पर देखेंगे इस कूर्टी को काटिंग करने के लिए टूटल मैंने यहां पर फेब्रिक 2.5 मिटल लिया है इसीर मैंने फॉर्फुर फेरिpa लेना है तो कूर्टी का लमवाइ आपको जित्ता तक साहुए इसalon के हिसाब से लेrek मैं यहां पर कूर्टी का लमवाइ 42 इंस्टार राखूँए और यहां पर देखेंगे तो इंस तक राखूंगी तो मैं यहाँ से टूटल 44 इंस तक कुट्टी का लंबाई राखूंगी तो फ्रेंश फूटा से दिखेंगे इसे आप अब भी चैनल में निवे है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बिल आइकन को क्लिक किजे ताकि मेरे हार ने और वीडियो की नॉटिफिक्शन आप तक सबसे पहले को उसने के लिए हम यहां से सबसे पहले कौन सा मेजरमेंट लेना है लंबाई के लिए मेजरमेंट राखूंगी तो लंबाई देगे आपको जितना तक चाहिए उसी कही सबसे लेना है मैं यहां से टूटल फेब् करने के बाद 7 इस तक राखूंगी तो फिर यहां से इसको मिलाना है मिलाने के बाद देखिए यहां से नेक लोंगी 2.5 इस उसके बाद लेना है यहां से हाफ इस डाउन करना है सुल्डर से जासा हमें हाफ इस डाउन किया है वहां से आमगूल लेना है 6 इंस तो अभी हम आपरचेस के हिसाब चे नहीं राखोंगी फूल बास सी भी हम फोर फिंग लूजिंग राखोंगी फोर फिंग लूजिंग रांगने के बाद यहां पर देखे टूटल थार्टी सिक्स इंज तक मिला है तो एक्स्टर शेलाई के लिए मैंने टू इस तक एद करना है हमेशा इन राखना है कुट्ती कातिंग के टायम में अपर चेस के हिसाब से नहीं, फूल बस के हिसाब से भी लेकिन हम फूल बस के हिसाब से उससे हम नहीं 1Loki कूर्ती के टायम में उसके बाद हम ही हीप के लिए में में the तो आभी यहां से कमर के लिए राखना है 30 इंच और यहां पर देखिए हीप के लिए 36 इंच तक राखूंगी और एक्स्टर फेब्रिक 1.5 इंच तक राखना है और यहां से भी देखिए 1.5 इंच से हम इस तर किसी बराबर मिलाना है यह देखिए यह आभी जो मैं निशना लगा रहे हो यह काट का निशना होगा यह देखिए इस तर किसी निशना लगा लिए तो अव यहांपर देखिए अमगोल में इस Jacobs मिलाना है तो यह देखिए इसके मैज्रमेन लहना कमप्लिट है तो आब हम इसको काट कर लोंगी तो यहाँ पर देखिए काट जहाँ जहाँ से हमें भी यहाँ पर चक्ष निशना दिया है उसी निशना के सबसे मैं यहाँ से काट करूँगी देखिए की दिखिए काटिंग कर लिए अब यह हम दुने पराट को अलाक कर दोंगे क्यूंकि हमें बैक पर और फर्म पराट का नेक काट करना है तो यह देखिए यहाज हमें नेक काट करना है यह हम बैक पाट का नेक काट करूंगी यहाँ से तो यहाँ से भी देखिए 2.5 इंच तक ही रखोंगी और यहाँ से देखिए 3.5 इंच तक इसका नेक दिप रखोंगी बैक पाट का उसके बार हम प्रांचेट क्या कायद करऊंगी म arrivas heme мane grand this वे यहाँ से देखिय नेख वरह राकोंगी तू पॉएंट पाइप इंचित वहricularosh और नेकदिप आइध शीच इंस दौ हम रावड़ नेक में साप मिलांगी हालका जाई श्याश त्रेまで श्याश उसके बाद हम काट करना है स्लीप इसमें से देखिए हम स्लीप काट करूंगी और स्लीप को काट करने के लिए यहां से देखिए हमें फेबरिक को हम टूटल फरफुल कर दोंगी क्योंगी दोंगी स्लीप को हमें साथ में स्लीप के लेना है तो यहां से देखिए में 10.5 एक आएक रहां है तो आभी देखिए यहां से स्लीप का मोहरी का राउन रखना है यहां से देखिए टेनिस और एक्स्तर फेब्रिक 1.5 फिर यहां से मिला देना है तो अब यहां स्लीप को काट कर लोंगी तो यहां पड़ेके मैंने स्लीप कारट कर लिया है तो चलिए अब यहां इसको किसी शीम परोड़ना है पूरा स्थे वाई-स्थे खरके दो लेती है तो यहां पड़ने कुट्टी शिलाय करना सबसे आसान है देखिए मैं तो यहां पड़ने स्लिप को अलग कर लेना है तो बैक पाइट और फ्रांट पाइट को सबसे पहले हम शूलर से जहन करना है तो यह देखिए यहाँ पर शिदा साइट जो शिदा साइट को मिला कर लेना है तो हम उल्टा साइट के तरफ से सिलाए लगाना है और यह होगा हमारा कुट्टी का फ्रांट साइट यह देखिए फ्रांट साइट तो आभी यहाँ पर देखिए बेक साइट राकना है और यह होगा बेक साइड यह देखिए जिस तरके से मैंने यहाँ पर सीधा साथ सीधा साथ की मिलाया है उसी तरके से मिलाना है तो यहाँ पर सुल्डा से इस तरह से बराबर लेना है यहाँ से तो दुनों साथ की तरफ से इस तरह किसे सोल्डार को दबल से लाए करने के बाद हम साइड ची पिको कर दूंगी क्योंकि यह रेयोन का फिब्रीक है किनारे से दागा निकाल जाएगा अब देखिए साइड की तरफ से एक पिको कर दूंगी तो यह देखिए दुनों साथ की तरफ से जैन कर लिया है अब है मैं यहाँ से स्लिप सिलाई करूंगी स्लिप को देखिए मैंने सेंटर बराबर मिला कर लिया है देखिए कभी भी ब्लाउस का या कुट्टी का स्लिप स्लिप करना है तो मीडल से बराबर मिला कर स्लिप करना है तो मीडल बराबर मिला कर स्लिप बहुत आसान तरिके से मिल जाता है झाल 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 उसके बदे कि स्लिप का मोरी को इस तरी किसी फूल करके सिलाई करना है हर शिलाई में डबल शिलाई ही करना है सिंगल शिलाई नहीं करना है तब देखें दूसरे साइट के स्लिप में भी ठीक हम यहां से सेंटर बराबर मिला कर लोंगी झाल झाल करते हैं झाल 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 आपाट की unter slip का supreme थे अब हम नेकपुटे करूंगी तो नेकपुटी स्लाई करने के लिए ओरेफ करूंगी और आपिक करने से क्या होगा nic नेक पुटी में प्लेट डालने का जरूरत नहीं होगा तो आगर सीधा काट करने से प्लेट डालने का जरूरी हुटा है तो यहां से देखिए हम नेक पुटी चिलाई करूंगी झालने करूंगी नेक पुटी चिलाई करने के बाद आभी हम देखना है यहां पर नेक को हम बरबर शिलाई किया किया नहीं तो यह देखिए चिलाई बिल्कुल बरबर है तो अब हम नेक को इस तरह किसे शुटा शुटा कात लगाना है यह चिलाई भी बिल्कुल करने का ज़रूरत थुट तो यह बरबर शिलाईyas के कądaने से नेक का फिनिसिंग भी आच्छा नहीं देखा तहिए तो इसलिए यह दूनी चीज़ को नियान में रखना है नेक को शुटा-शुटा कात लगाना है और फिनिशिंग के लिए चिलाई लगाना है तो एक बद दियान में राखना है देखिए अगर नेक को हम मिशिन ची चिलाई करना है तो इसमें देखिए ज़्यादा फेब्रिक तरकने का ज़रोट नहीं है नेक पोटी में तो यहाँ से जो भी एक स्टर फेब्रिक मिलता है इसको काट कर लेना है तो आभी देखिए हम नेक पोटी को मिशिन ची ची चिलाई कर लेना है चाहत आप इसको हाट चे भी सिल शक्ति है झाल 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 यह देखिए नेक पोटी को मैंने शिलाई कर लिया है इस तरह किसी देखिए तो आभी हम इसके फिटिंग्स के लिए नाप लेना है मैं यहाँ पर फिटिंग्स टाखूंगी 36 साइज के हिसाप से तो यह देखे मैंने fitting snap ले लिया है और कमल लिया है 30 इस तक और hip लिया है 36 तक तो यह देखे मैंने यहाँ से शिलाई करना है hip का side के तरब से यहाँ से जहाँ पर मैंने निशना लगया है उसी निशना का है सबसे शिलाई लगा लेना है कि यह देखिए दुनों साइट के तरफ से फीटिंग कर दिया है तो आप ही यहां से देखिए यहां से एक्स्ट्रा फिब्रिक को हमें कात कर लेना है इसमें देखिए उतना एक्स्ट्रा फिब्रिक नहीं चाहिए वानी से थोरा सा ज्यादा होने से थीक है देखिए यहां से इस तरी किसे कात कर लेना है दुनों साइट के तरफ से जूब एक्स्तर फेब्रिक मिला है हम इसको काट कर लिया अभी यहाँ से देखिए जहाँ से उपन रखना है यहाँ से इस तरह किसे मैंने चिलाई करना है यहाँ से देखिए यह से टू टटेल मैंने टू फू करके यहाँ से फूल किया है हापिस करके मैंने फूल किया है और यहाँ पर देखिए इस सिलाय में फिब्री को एक भी खीचना नहीं है नहीं तो एक साइट की तरफ से ज़्यादा हो जाएगा दूसरा साइट की तरफ से कम हो जाएगा तो इस तरह किसे यहाँ पादे की बिल्गुल हाल के हाथ से सिलाय लगाना है झाल है दून्यों साइट के तरफ से शिलाई करने के बार देखिए मूरी का साइट के तरफ से शिलाई लागाना है। इस तरह के शिलाई लागाना है। झाल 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 तो ये दिखी कुट्टी के सिलाई बिल्कुल कम्प्लीट है तो प्रेंस प्रेंस पसणांची वीडिको लाइक शेयल करना ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को शब्सक्राइब कर लिजए और साथ प्रेबL आइकन को क्लिक किजए। ताकि मेरे हाँ आने वाली वीडियो की नोटिफिक्स आप तक सबते पहले पहुंसने के लिए तेंक्यू